हेलो, सो इस वीडियो में हम देखेंगे Travelling Salesman Problem और उसकी State Representation के बारे में। सो Travelling Salesman Problem क्या है? A salesman has a list of cities, उसका कुछ सिटीज़ की लिस्ट है, each of which must be visited exactly once. मतलब कि अगर कोई सेल्समैन दिल्ली से शुरू कर रहा है और उसको बॉम्बे, चेन्नई, बेंगलोर जाना है, तो क्या होगा कि सेल्समैन दिल्ली से शुरू करता हुआ बाकी सारी सिटीज़ को एग्जैक्टली एक बार विजिट करता हुआ वापस दिल्ली आ जाए, वो होता है Travelling Salesman Problem। अब प्रॉब्लम क्या है? विजिट करने में तो कोई दिक्कत नहीं है। प्रॉब्लम ये है कि हमें हमेशा shortest possible round trip find out करनी है, शॉर्टेस्ट पॉसिबल राउंड ट्रिप। तो होता है क्या, in list there are direct roads between each pair of cities. So direct roads हैं हर सिटी के बीच में और हर रोड का आपको एक डिस्टेंस दिया हुआ है जिसको हम बोलते हैं जनरली हमारे को कॉस्ट गिवन है। Now to find route, salesman should follow the shortest possible round trip. And state जो है हम कहते हैं State Representation के Travelling Salesman Problem की। So the state is represented as a pair of any two cities and the distance between them. ठीक है, सो जैसे कि अगर हमारे पास एक एग्जांपल मैंने यहाँ पे लिया है, अब मैं इसकी स्टेट्स आपको बताता हूँ तो क्या होगा। सो जो हम शुरू कर रहे हैं वो हम शुरू कर रहे हैं कि हमें ए से शुरू करना है और बाकी सारी नोड्स को या सिटीज़ को एक बार एग्जैक्टली विजिट करना है। So this is the starting point. तो हमारी देखो इनिशियल स्टेट क्या हो जाएगी, स्टेट स्पेस की अगर हम बात करते हैं, so the initial state is state A, जो कि हमारी स्टार्टिंग नोड है, और उसके बाद सारे पॉसिबल स्टेट्स और उनके एक्शन हमें फाइंड आउट करने हैं। अब देखो स्टेट्स क्या क्या हो सकती हैं। स्टेट्स हो सकती हैं कि एक सिटी का दूसरी सिटी के साथ पेयर और उसका डिस्टेंस। अब अगर हम ए को लेके चल रहे हैं तो ए के साथ देखो क्या क्या हो सकता है। ए के साथ बी हो सकता है स्टेट एक possible, so I am drawing it like this. A के साथ डी हो सकता है, ए के साथ सी हो सकता है। अब आपको क्या करना है, इनका डिस्टेंस भी लिखना है। तो ए से बी का डिस्टेंस कितना है 20, ए से सी का डिस्टेंस कितना है 40, और ए से डी का डिस्टेंस कितना है 22। So this represents one state. ठीक है, सो ये <laughs> स्टेट्स होती हैं डिफरेंट डिफरेंट, और इन्हीं को यूज़ करते हुए आपको shortest possible distance find out करना है, शॉर्टेस्ट पॉसिबल पाथ आपको फाइंड आउट करना है। <clears throat> तो अब देखो इसका हम पॉसिबल रूट्स निकालते हैं, कौन-कौन से पॉसिबल रूट्स हो सकते हैं इस प्रॉब्लम में।
अब हम पॉसिबल रूट्स निकालने के लिए कहाँ से शुरू करेंगे? हम शुरू करेंगे ए से। तो देखो ए से क्या हो सकता है, ए से वो जा सकता है टुवर्ड्स बी, ठीक है। देन बी से वो जा सकता है टुवर्ड्स सी, यानी डाउनवर्ड डायरेक्शन। अब स्टेट स्पेस में क्या होता है, स्टेट्स होती है, पॉसिबल एक्शन होता है। तो देखो ए से बी जाएगा, दोबारा ए पे नहीं आएगा, क्योंकि एग्जैक्टली वंस करना हो, सिर्फ स्टार्टिंग नोड ही दो बार होगी, तो आप बैकवर्ड्स इनिशियली नहीं आओगे जब तक सारी नोड्स आपकी विजिट नहीं हो जाती। तो बी से कितने एक्शन बचे, आइदर गो टुवर्ड्स सी और गो टुवर्ड्स डी। हमने सी को चूज़ किया। देन सी से कहाँ पे जाएगा, अगर यहाँ चला गया तो डी अनविजिटेड रह जाएगी, तो पहले हो जाएगा डी पे। देन जब सारी विजिट हो गई तो डी से वापस ए पे। तो एक तो हो गया ये वाला, ठीक है। Then the second can be A to B. अब बी से सी पे आने के बजाय वो चला गया डी पे, देन डी से आया सी पे, देन ए पे, ठीक है। सो ए से बी वाले हमने कवर कर लिया। अब करते हैं ए से डी वाले। सो ए टू डी। अब डी से वो कहाँ कहाँ जा सकता है, तो बी पे या सी पे। हम लेते हैं पहले बी, देन वो जाएगा सी पे, देन ए पे। ऐसे ही दोबारा से देखते हैं, ए से डी गया, अब डी से बी पे जाने के बजाय डी से सी पे चला गया, देन सी से बी पे, देन ए पे, ठीक है। सो ए से बी हो गया, ए से डी हो गया, अब देखते हैं ए से सी। सो ए से सी पे गया, सी से जा सकता है बी पे या डी पे, पहले लेते हैं D, then B, then A. और एक क्या हो सकता है, ए से गया सी पे, सी से गया बी पे, बी से गया डी पे और डी से गया ए पे, ठीक है। सो ये पॉसिबल रूट्स हैं। अब इनके आपको लिखने हैं शॉर्टेस्ट डिस्टेंस या फिर टोटल डिस्टेंस इन सब में क्या आया। तो कैसे निकालना है, सिंपल आपको सम करना है। ऐसे इसका मैं आपको बताता हूँ, ए से बी का कितना था ट्वेंटी, बी से सी का कितना है थर्टीन, सी से डी का कितना है ट्वेल्व, देन डी से ए का कितना है ट्वेंटी टू। नोट्स देखो सारी विजिट हो गई, ए बी सी डी, और वापस ए पे भी आ गया। तो इन सब का जो सम आएगा वो आएगा आपका सिक्सटी सेवन। सो इसी तरह आपको सबके लिखने हैं। सो जो ये आएगा ए से बी, बी से डी, डी से सी एंड सी से ए, इसका आएगा वन ज़ीरो टू। देन ए से डी, डी से बी, सी ए, इसका आएगा वन ज़ीरो फाइव। देन ए से डी, डी से सी, सी से बी, बी से ए का आएगा आपका सिक्सटी सेवन। देन ए से सी, सी से डी, इसका आएगा वन ज़ीरो टू एंड इसका आएगा वन ज़ीरो फाइव। सो एक बार आप दोबारा से भी कैलकुलेट करके देख लेना एग्जैक्टली क्या आता है।
तो हमारे पास अब ये कुछ पॉसिबल रूट्स और उनके डिस्टेंस आ गए। अब हमें क्या करना है, हमें shortest possible route find out करना है। तो शॉर्टेस्ट कौन सा आया, एक ये और एक ये। So the salesman can choose any of this two paths. ठीक है, सो इस तरह से Travelling Salesman Problem को हम लिखते हैं। अगर सारी स्टेट स्पेस आपको बनाने के लिए आएगा तो आपको इस तरह से हर एक नोड से निकलना पड़ेगा। जैसे कि अगर हम ए से शुरू कर रहे हैं तो ए के लिख दिए, बी से के लिए आप क्या लिखोगे, बी से डी या बी से सी। तो मैं हर एक का लिख देता हूँ यहाँ पे, बी से डी हो सकता है या फिर बी से सी हो सकता है। ऐसी डी पे अगर आ गया तो डी से बी, डी से ए, डी से सी। तो जितने भी आपको सारे लिखने होते हैं यहाँ पे स्टेट्स और उन सबके distance. So this is all about this Travelling Salesman Problem. Thank you for watching the video. Please subscribe to my YouTube channel for more such tutorials. Thank you.